स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Surat boy Krishna में। दोस्तों रेलवे से जुड़ी किसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए आप Surat Boy Krishna चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्रेंड आज का ये वीडियो उन रेल यात्रियों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है जो special train के इंतजार में बैठे हैं। बहुत सारी दोस्तों special train की लिस्ट आ गई है जिसकी बुकिंग दोस्तों किसी भी टाइम हो सकती है। पूरे पूरे चांसेस हैं दोस्तों इसकी बुकिंग कल के डेट पर होने वाली है। दोस्तों जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, रेलवे अब अचानक में special train निकाल ली है या फिर special train की बुकिंग वो किसी भी टाइम करवा दे रही है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं एलटीसी से बीएसबीएस बनारस के लिए जाने वाली जीरो ग्यारह तेरह की बुकिंग नौ बजे स्टार्ट हुई है आज दोस्तों दो तीन घंटे पहले। तो इसलिए दोस्तों ऐसे रेल यात्री जिनको कंफर्म ट्रेन टिकट चाहिए तो हमेशा दोस्तों अलर्ट मोड पे रहे। I R C T C rail connect application website का यूज करके चेक करते रहे। अगर आपके नसीब में रहेगा तो कंफर्म ट्रेन टिकट मिल जाएगा और जैसे दोस्तों मुझे अपडेट मिलेगा मैं वीडियो के माध्यम से आपको बता दूंगा। तो फाइनली फ्रेंड मेरे पास कुछ ट्रेनों की लिस्ट आ गई जिसकी बुकिंग कल के डेट पे होने वाली है या फिर किसी भी टाइम हो सकती है, ऐसा आप मान लीजिए। और कुछ ऐसी ट्रेनें आई है जिनकी बुकिंग दोस्तों अभी दस बजे चालू हुई है, दस साढ़े दस बजे के आसपास, जिसमें पूरी सीटें खाली है। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, अगर मैं कोई भी special train की लिस्ट आपको बता रहा हूँ तो आपको एक चीज़ ये ध्यान देना है कि ज़रूरी नहीं है कि वो special train की लिस्ट मतलब कि सुबह आठ ही बजे बुक हो, किसी भी टाइम हो सकती है, रात को दो बजे, तीन बजे, चार बजे। ये दोस्तों रेलवे की एक चाल है ताकि जो एजेंट है वो बल्क में ट्रेन टिकट ना बुक कर पाए और नॉर्मल यात्रियों को भी कंफर्म ट्रेन टिकट मिल जाए। तो ज़्यादा टाइम ना लेके चलो फटाफट उन सभी special train की लिस्ट हम जान लेते हैं।
तो फ्रेंड सिंपली आपको रेल कनेक्ट एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। फ्रॉम में अजमेर, टू में दरभंगा, डेट ऑफ जर्नी दोस्तों आपको 20 अप्रैल सर्च मारना है। सिंपली फ्रेंड आप ऊपर देखेंगे जीरो पचपन अड़तीस अजमेर दरभंगा special train आ गई है। स्लीपर में दोस्तों आप टैप करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं अवेलेबिलिटी सर्च पे हमें घुमाया जा रहा है, जो कि रात का टाइम है। 627 सीट खाली है। थर्ड एसी में दोस्तों पूरी पूरी सीटें खाली। इसकी बुकिंग दोस्तों दस सभी दस दस बज के तीस मिनट पे की गई है। आप देख सकते हैं ऐसे रेल यात्री जिनको इस रूट पे जाना हो तो जा सकते हैं। रूट आप देख लीजिए कौन कौन से रूट पे जाने वाली दोस्तों, किशनगंज, सीतापुर, गोंडा, बस्ती, गोरखपुर, देख सकते हो रक्सौल, सीतामढ़ी, दरभंगा। देख लीजिए दोस्तों वीडियो पाउच करके अलग अलग डेट पे दोस्तों ये चलने वाली। इसमें भी कंफर्म सीटें खाली हैं, फटाफट बुक करें अपना कंफर्म ट्रेन टिकट। उसके बाद फ्रेंड जो हमारी दूसरी नंबर की ट्रेन है यशवंतपुर से लेकर निजामुद्दीन के बीच में जाने वाली, डेट ऑफ जर्नी इसकी 20 अप्रैल रहने वाली है। सिंपली सर्च ट्रेन पे आप टैप करेंगे। उसके बाद फ्रेंड आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं जीरो पैंसठ अठहत्तर यशवंतपुर निजामुद्दीन special train है, जिसमें दोस्तों थर्ड एसी में स्लीपर में आप टैप करेंगे देख सकते हैं booking not allowed at this time लिखा है, मतलब कल सुबह आठ बजे इसकी बुकिंग होने वाली है। थर्ड एसी दोस्तों देख लीजिए, इसमें भी बुकिंग नॉट अलाउड लिखा हुआ है। कौन कौन से स्टेशन पर दोस्तों रुकने वाली है यहाँ पे आप वीडियो पाउच करके लिए तरीके से देख सकते हैं। ऐसे रेल यात्री जिनको इन रूट पर सफ़र करना है और तैयार रहें, अच्छे खासे इंटरनेट स्पीड में रहे ताकि टिकट मिस ना हो पाए।
फ्रेंड, आपको एक चीज़ ध्यान रखना, रेलवे किसी भी टाइम ट्रेन की अपडेट दे रही हो, किसी भी टाइम बुकिंग करवा रही है। दोस्तों, यहाँ हमारी तीसरी नंबर ट्रेन देख सकते हैं, स्टेशन कोड दोस्तों देख सकते हैं आर सी का, आर सी केरा जंक्शन से लेके चेन्नई सेंट्रल के बीच में जाने वाली, डेट ऑफ जर्नी उन्नीस अप्रैल रहने वाली, मतलब कल के डेट पे। और ये ट्रेन का दोस्तों टाइमिंग आप देख लीजिए, इक्कीस बजे रात को चलेगी, जीरो बासठ एक जीरो एक है, वन वे special train है। स्लीपर में दोस्तों आप टैप करेंगे, देख सकते हैं अभी भी इसकी बुकिंग नहीं हुई है, मतलब किसी भी टाइम बुकिंग हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि कल सुबह आठ बजे ही हो। स्लीपर और सेकेंड एसी के इसमें दोस्तों क्लासेस रहेंगे। स्टेशन कोड दोस्तों आप यहाँ पे इजीली तरीके से देख सकते हैं कि कौन कौन से स्टेशन पे रुकने वाली है। वन वे special train है, मतलब दोस्तों एक ही बार केवल ये ट्रिप चलाई जाएगी। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में एक छोटी सी अपडेट, और आपको हमेशा अलर्ट मोड पर रहना अगर आपको कंफर्म ट्रेन टिकट चाहिए। सो thanks for watching, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक खुश रहिए।